वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्य प्रसादान्न गतिः कुतोऽपि। ध्यायं स्तुवंस्तस्य यशस्त्रिसन्ध्यां वन्दे गुरोः श्रीचरणारविन्दं। नमो महावदान्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरत्विषे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी त्वं नमामि हरिप्रिये। जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ। এই छे गुसाईर करी चरण बंदन जहाँ होइते विघ्न नाश अभीष्ट पूरण। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आज हम श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी द्वारा रचित श्री माधुर्य कादम्बिनी पर चर्चा करेंगे। आप सुनते चले आ रहे हैं श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी श्री रूप गोस्वामी जी द्वारा श्रद्धा से लेकर के प्रेम तक के समस्त स्तरों का बहुत ही सुंदर वर्णन कर रहे हैं। एक एक स्तर का बहुत ही विशद व्यापक वर्णन कर रहे हैं, बहुत गहराई से बता रहे हैं। हम सुनते चले आ रहे हैं किस तरह से उन्होंने श्रद्धा के बारे में बात कही, उसके बाद श्रद्धा कितने प्रकार की है, श्रद्धा का वास्तविक अर्थ क्या है, इसके बाद कैसे हम श्री गुरुदेव के चरणाश्रित होते हैं, फिर हमारी भजन क्रिया शुरू होती है। भजन क्रिया में भी हमने ये जाना कि अनिष्टता पूर्वक भजन उसका क्या अर्थ है, और हमने ये भी जाना कि जो भजन क्रिया है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और वो जब भजन क्रिया प्रारंभ होती है तब ही हमारी अनर्थ निवृत्ति होती है। अनर्थ कितने प्रकार के हैं हमने जाना और कैसे अनर्थों की निवृत्ति हुआ करती है, इसका बहुत ही गहराई से सूक्ष्म वर्णन किया है हमारे श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी ने और बहुत ही मार्मिक व्याख्या प्रस्तुत की है हमारे प्यारे गुरुदेव ने। हमने ये भी जाना कि जब कोई भजन करता है तो लय विक्षेप आदि उत्पन्न होते हैं, तो लय विक्षेप आदि जितने भी अनर्थ हैं उससे भजन में निष्ठता नहीं आ पाती है, ये भी हमने जाना। हमने नाम अपराधों के बारे में जाना, अपराधों के बारे में जाना, तो बहुत कुछ हमें श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी ने बताया और गुरुदेव ने बहुत ही प्यारी व्याख्या के माध्यम से हमें एक एक बात समझाई। तो जो चतुर्थ अमृत वृष्टि है श्री माधुर्य कादम्बिनी की, वहाँ तक हमने निष्ठा की बात जानी। निष्ठा यानी कि जहाँ पर अब भजन में शिथिलता नहीं रहती है, भजन में स्थिरता आ जाती है। हम्म, ये हमने जाना। और आज हम श्री माधुर्य कादम्बिनी की पंचम अमृत वृष्टि से एक नई बात जानेंगे और वो है रूचि। रूचि के बारे में जानेंगे। रूचि क्या है? तो रूचि के बारे में श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी जो कह रहे हैं, उसमें हमारे प्यारे गुरुदेव ने अपनी पीयूष कणा व्याख्या में बहुत ही सुंदर वर्णन दिया है। गुरुदेव कह रहे हैं कि चतुर्थ अमृत वृष्टि में भजन निष्ठा की बात बोली गई, हमने जाना। निष्ठा सहित अगर कोई भजन करेगा, ये हम आपको बता दें कि जब बात होती है निष्ठा की तो एक तो भक्ति विषयणी निष्ठा होती है, है ना, जो कि तीन प्रकार की होती है, कायिकी, वाचिकी और मानसिक। जब कोई अपने शरीर से भजन करता है, शरीर को पूरी तरह से भजन में लगाता है, तो वो भगवान के नाम का श्रवण करता है और वो भगवत कथा का श्रवण करता है, भगवान का नाम लेता है, तुलसी पुष्प आदि चयन करता है, माला गांथता है, दंडवत करता है, परिक्रमा करता है, बहुत कुछ करता है। अगर कोई वाचिकी जो वाचकी निष्ठा की बात हो रही है, जो साक्षात भग, भक्ति विषयणी निष्ठा है, तो वाचकी में आता है भगवान का नाम, गुण, लीला आदि को बोलना, उसका कीर्तन करना, हम्म? अष्टकों का, स्तवों का, स्तुतियों का, इन सब का कीर्तन। और जब कोई व्यक्ति मानसिक यानी मन से नैष्ठिक भजन करता है तो उसके लक्षण ये हैं कि वो भगवान का नाम, रूप, गुण आदि लीला का स्मरण करता है। ठीक है, तो हमने ये जाना। और दूसरी बात हमने ये जानी कि तद अनुकूल वस्तु विषयणी निष्ठा होती है। तो निष्ठा दो प्रकार की, एक तो साक्षात भग, भगवान की भक्ति विषयणी और दूसरी तद अनुकूल वस्तु विषयणी, यानी जिससे कि भगवान की भक्ति में सहायता मिलेगी। तो वो क्या, अपने मान के बारे में कभी नहीं सोचना और दूसरों को सदा सर्वदा मान देने के लिए प्रस्तुत रहना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैत्री, हम्म, दया, क्षमा, कृतज्ञता, धैर्य आदि ये जो हैं ये भक्ति के अनुकूल हैं। गुरुदेव ने ये बात बताई थी कि अगर कोई व्यक्ति सब पर दया करता है और सबसे मैत्री करता है और सौहार्द रखता है तो उसकी भक्ति सदा सर्वदा चलती रहेगी, उसके भक्ति में कभी विघ्न नहीं आएगा। जब हमने निष्ठा की बात कही थी तो हमने इस बात पर जोर दिया था, लोगों पर दया करना और अपने मान की अपेक्षा ना करना, दूसरों को मान देने के लिए सदा सर्वदा तत्पर रहना और सबसे मित्रता का एक स्वभाव रखना, शिकायतों का स्वभाव नहीं रखना, है ना, शिकायती नहीं बनना। तो क्या होगा, तो हमारा भजन चलता रहेगा, भजन में शिथिलता नहीं आएगी, निरंतरता बनी रहेगी। कृतज्ञता, गुरुदेव ने ये कहा था कि देखो, अगर हम दूसरों के दोष को क्षमा नहीं कर सकते तो हम दूसरों से भी अपने लिए माफ़ी की उम्मीद नहीं रख सकते, हुँ? कि कोई हमें क्षमा करेगा। तो इसलिए ये बताया गया कि भक्त जो है वो सदा सर्वदा सदा सर्वदा कृतज्ञ रहना सीखेगा, कृतज्ञता का गुण अपनाएगा, सबसे मित्रता का गुण अपनाएगा। हम्म। अब जब हम रुचि की बात कर रहे हैं तो ये आगे की स्टेज है। श्री रूप गोस्वामी जी ने बताया कि पहले श्रद्धा होती है, फिर साधु संग होता है और उसमें गुरुचरण आश्रय होता है, फिर भजन क्रिया प्रारंभ होती है और भजन क्रिया के बाद हमारी जितने भी अनर्थ हैं उसकी धीरे धीरे निवृत्ति होती है। अनर्थों की निवृत्ति के पश्चात ही हमारे अंदर नैष्ठिक भक्ति का उदय होता है। जब निष्ठा उदय हो जाती है, यानी कि निष्ठा के स्तर पर अब हमारे अंदर अगर तमोगुण आ भी गया या तमोगुण रह भी गया या रजोगुण रह भी गया तो उससे हमारा चित्त विद्ध नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उससे हमारा चित्त विद्ध नहीं होगा, वो हमारे ऊपर असर नहीं कर पाएगा। गुरुदेव ने एक जगह कहा था, वो दंतहीन सर्प की तरह है, उसके दांत टूट गए पर वो है अंदर, अभी अंदर है। अब वो जब भगवान की कथा सुनता है तो उसे नींद नहीं आती है, या उसका मन यहाँ वहाँ नहीं भागता है, या कोई अन्य अभिनिवेश नहीं आता है, है ना, स्थिरता आ गई। तो धीरे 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 उस नैष्ठिक भजन के अभ्यास के कारण गुरुदेव कहते हैं कि तब साधक जो है वो जैसे कि आग में सोने को अगर तपाया जाए, तपाया जाए, तपाया जाए तो इतना उज्जवल हो जाएगा कि उसके अंदर कोई खोट नहीं रहेगा। ऐसे ही भक्ति रूपी सोना एक साधक के हृदय में चमकने लगेगा अभ्यास के कारण। बार बार जैसे सोने को आग में आप तपाए, तपा रहे हैं, तपा रहे हैं, तपा रहे हैं तो वो उज्जवल होता चला जाएगा। ऐसे ही भक्ति के, भक्ति को करते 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 जो है नैष्ठिक भजन करते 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 हमारे हृदय में ये जो भक्ति रूपी स्वर्ण है वो एकदम चमकीला हो जाएगा, चमकने लगेगा। तो इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ ये हुआ कि अब हमारे अंदर भक्ति के प्रति, भगवान के प्रति रुचि उत्पन्न हो जाएगी। निष्ठा के बाद अगला स्तर है रुचि का, रुचि उत्पन्न हो जाएगी। यानी इसका मतलब क्या हुआ? रुचि का मतलब क्या हुआ? तो गुरुदेव कहते हैं सपरिकर श्री कृष्ण के रूप में, उनके गुणों में, उनकी लीला आदि में अनुभव युक्त आस्वादन विशेष को ही रुचि कहते हैं। अनुभव युक्त आस्वादन, आपका अपना भी अनुभव। श्री कृष्ण का रूप देख रहे हैं तो माधुर्य की उपलब्धि होगी। लेकिन जब तक नैष्ठिक भजन नहीं शुरू होता और नैष्ठिक भजन का अभ्यास करते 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 जब तक ये नहीं होता तब तक उस माधुर्य का अनुभव नहीं होगा। नैष्ठिक भजन है ना, जिसके अंदर अपने आप अमानित्व यानी अपने लिए जो है कोई मान की अपेक्षा नहीं, दूसरों को मान देने की आदत आ जाएगी, भगवान जो है उनके प्रति निष्ठा आ जाएगी, भक्ति में शिथिलता नहीं है, स्थिरता है, वो किए जा रहा है, भजन किए जा रहा है। हम्म? तो अब उसे भजन जो है बोझ नहीं लगेगा या उसे ऐसा नहीं लगेगा कि अब मैं नियम पूर्ति के लिए कर रहा हूँ। अब तो भजन के हर अंग में उसे एक अनुभव युक्त आस्वादन मिलेगा।
आस्वादन वस्तुतः कहते ही उसे हैं जहां पर आपका अपना भी अनुभव उसमें शामिल हो, उसे ही आस्वादन कहते हैं, है ना। तो यह है रुचि। सपरिकर श्री कृष्ण के रूप में, यानी प्रिया जी, श्याम सुंदर, समस्त सखियां, हम तो अपने भजन के अनुरूप बात कहेंगे ना, तो श्रृंगार रस में जो भजन कर रहे हैं उनके लिए ये सब समस्त मंजरियां, गुरु मंजरी आदि और उनका धाम, उनकी लीलाएं, इसमें अनुभव युक्त आस्वादन आ जाएगा, है ना। उनका रूप देखेंगे तो रूप ही देखते रह जाएंगे, श्री चरण को देखेंगे तो श्री चरण में ही घंटों लग जाएंगे, रुचि आने लग गई। हम्म? कितनी तरह तरह से श्री चरणों का माधुर्य वो अनुभव में आने लगेगा। हम्म? फिर उनके नूपुर देखेंगे तो नूपुर ही देखते रह जाएंगे, नूपुर की सुंदरता का चिंतन करेंगे तो उसमें ही इतना आनंद आने लगेगा, इतना अनुभव आएगा। और इसी तरीके से पूरा रूप देखेंगे श्याम सुंदर का, प्रिया जी का, उनके लीला परिकर जितने भी हैं उनका लीला के बारे में जब हम श्रवण करेंगे तो गुरुदेव कहते हैं तो श्याम सुंदर के सपरिकर रूप, गुण और लीला का अनुभव युक्त आस्वादन विशेष है रुचि। श्रीपाद जीव गोस्वामी जी कह रहे हैं हमारे कि रुचिर अभिलाषः किंतु बुद्धि पूर्वकम, अर्थात रुचि का मतलब है अभिलाष। अभिलाष मतलब श्री कृष्ण में अभिलाष या कहिए तृष्णा, प्यास, इच्छा, मात्र इच्छा नहीं, ये इच्छा है तृष्णा कि नहीं मिला तो मर जाएंगे। तृष्णा शब्द उसे ही कहते हैं। तृष्णा का अर्थ है कि इसके बिना रह नहीं पाएंगे। तृष्णा, प्यास, श्री कृष्ण को देखने की प्यास, राधा कृष्ण को देखने की प्यास, उनके बारे में सुनने की प्यास। अब प्यास हो गया है। अब हरि कथा जिसको सुनते सुनते नींद आने लगती थी या जिसके बगैर ठीक लगता था कोई बात नहीं, या व्यवहारिक बातें करने लगते थे पीछे बैठ करके, हरि कथा भी चल रही और बातें भी हो रही हैं। अब धीरे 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 वो हरि कथा जो है इतनी आस्वादनीय हो जाएगी कि हरि कथा के बगैर मन नहीं लगेगा, कथा ही चाहिए। हम्म तो अभिलाष यानी कि तृष्णा, श्री भगवान में अनुकूल भावमयी तृष्णा ही भक्ति का जीवन है। अनुकूल भाव यानी कि भगवान में अगर तृष्णा ही नहीं हो हुई, भगवान को पाने की तृष्णा, उनको देखने की तृष्णा, हमारी जो पांच इंद्रियां हैं, अगर गोविंद के पांच विषय रूपी रस, यानी क्या है गोविंद का वो रस जिसको मैं विषय कह रही हूँ, वो विषय ऐसा है कि जिसे लीला शुक ने बोला, लीला शुक जी यानी कि हमारे प्यारे बिलमंगल ठाकुर जी ने बोला कि ये आमिष की तरह मुझे अपने वश में करता है। आमिष, एक होता है निरामिष, एक होता है आमिष। हम्म, ये ऐसा है, ऐसा है कि ये मेरी पांचों इंद्रियों को एक साथ वश में करता है। गोविंद विषय रस में डूबना है, अपनी इंद्रियों को, समस्त इंद्रियों को डुबाना है। तो ये जो इंद्रियां हैं, प्रत्येक इंद्री में तृष्णा उठने लगेगी, आंखों में तृष्णा उठने लगेगी प्रिया प्रियतम का रूप माधुर्य देखने की। हम्म, अब हम जब जाएंगे मंदिर में तो पहले श्री राधा रमन जी को देख रहे हैं तो अच्छा ये राधा रमन जी हैं, अच्छा बहुत अच्छा है, प्रणाम किया। हम्म, या राधा दामोदर जी को देखा, प्रणाम किया, अच्छा लगा, दीप दिखाया, एक माला दे दी, प्रसादी ले लिया और चले आए, हाँ बहुत अच्छा लगा। लेकिन जब रुचि उत्पन्न होगी तो वहाँ वो विग्रह रूप में नहीं दिखेंगे, वो साक्षात प्रिया प्रियतम ही दिखने लगेंगे। अब ऐसा नहीं लगेगा कि हम जो है मंदिर गए और वहाँ पे राधा रमन जी को देखा, हाँ, और ऐसा ऐसा श्रृंगार था, फूलों का श्रृंगार था, अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। नहीं, अब तो डूब ही गए। विग्रह को देख के आए ऐसा नहीं लगेगा, साक्षात भगवान को देखा है मैंने। आंखों में इतनी तृष्णा है, बार-बार तुमको देखना चाहते हैं। अब हर दृष्टिकोण से तुम नए-नए लगते हो, इधर से देखते हैं तो नए लगते हो, आज दो ही दंतुली दिख रही है, आज चार दंतुली दिख रही है, ओहो आज तो ऐसे लग रहे हैं, आज तो कुछ आंखों में ऐसी शरारत है, भाव दिखने लगेंगे। तो गुरुदेव कह रहे हैं कि भगवान में अनुकूल भावमयी तृष्णा ही भक्ति का जीवन है। अनुकूल भावमयी कि मैं इनकी सेवा करके इन्हें सुखी करूं, है ना, अपनी आंखों से इन्हें देखूं तो सेवा भी करूं, हम्म, इन अपने कानों से इनकी कथामृत का पान करती रहूं सारा समय, है ना, अपनी वाणी से हमेशा प्रिया प्रियतम का गुणगान गाती रहूं सदा सर्वदा, मेरी वाणी कृतार्थ हो जाए। ये वाणी रुक ही नहीं रही है, इतना आस्वादन है तुम्हारे नाम में, इतना आस्वादन है तुम्हारे लीला और गुणों के कीर्तन में कि वो वाणी मेरी रुक ही नहीं रही है, विराम ही नहीं लग रहा है कहीं। हम्म? जुबान को ज़बरदस्ती रोकना पड़ता है, लेकिन मन होता है कि हमेशा तुम्हारे बारे में बोलती जाऊं, बोलती जाऊं, बोलती जाऊं।
तुम्हारे बारे में सुनती जाऊं, सुनती जाऊं, सुनती जाऊं, सदा तुम्हें देखती रहूं, देखती रहूं, देखती रहूं। हम्म? तो आंख, कान, नाक, जुबान, ये सब, ये त्वचा, ये सब ठाकुर जी के रस में डूब जाए, प्रिया प्रियतम के रस में डूब जाए और उसके लिए लोभ हो हमारी प्रत्येक इंद्रिय में। उस रस में डूबने के लिए हमारी प्रत्येक इंद्रिय में लोभ उत्पन्न होना प्रारंभ हो जाए, अभिलाष। तो भक्ति का जीवन है यही अभिलाष, यही अभिलाष है ना। अगर ये अभिलाषा किसी के अंदर नहीं होती, अनुकूल भावमय अभिलाषा या तृष्णा नहीं उत्पन्न होती है, तो भक्ति निष्प्राण है, भक्ति निष्प्राण है। फिर क्या हो रहा है? हरिनाम कर रहे हैं लेकिन हरिनाम का तो कोई आस्वादन आ नहीं रहा है। ऐसा तो लग नहीं रहा इतना कर लिया और करूं और करूं और करूं, ऐसा तो इच्छा नहीं हो रही है ना। बस देख लिया कि इतने जो है खिसक गई, मोती नीचे खिसक गए मेरे, इतने हो गया, अच्छा कैसे भी करके आस्वादन नहीं आया। हम्म, क्यों? क्योंकि अनर्थ से भरा हुआ चित्त है, हाँ, काम क्रोध आदि से भरा हुआ चित्त है, तो आस्वादन कहाँ आएगा। इसीलिए बताया कि नैष्ठिक भजन के स्तर पर स्थिरता आएगी, हम बार बार भजन करते रहेंगे और वो निरंतर जब हम अभ्यास करेंगे करेंगे तो फिर कुछ सालों में, कुछ वर्षों में भगवत कृपा से, गुरुदेव की कृपा से क्या होगा, रुचि उत्पन्न होगी। रुचि के बारे में हमारे गुरुदेव बता रहे हैं कि अभिलषित श्री कृष्ण में अनुकूल भाव सहित प्राप्ति की अभिलाषा, इन्हें मैं प्राप्त करूं, प्रिया प्रियतम को मैं प्राप्त करूं, मैं उनकी दासी अनुदासी हूं और उनके बिना नहीं रह सकती हूँ, नहीं रह सकती हूँ। आप कहाँ हैं? मैं आपकी होना चाहती हूँ, मैं आप तक आना चाहती हूँ। हम्म, तो प्राप्ति की अभिलाषा, हम्म, और दूसरा सौहार्द की अभिलाषा अपने आप जागृत हो जाएगी। रुचि जब आएगी तो उनको प्राप्त करने के लिए हमें बताना नहीं पड़ेगा कि वहाँ जब आप प्राप्त करेंगे प्रिया प्रियतम को तो आप बहुत सुखी रहेंगे, वहाँ सुंदर कुंज हैं, निकुंज हैं, प्रिया प्रियतम का माधुर्य जो है वो मदमत्त कर देने वाला है, है ना। ये सुनकर के एक लोभ जागृत जरूर होगा, लेकिन जब रुचि आएगी तो खुद ही प्राप्ति के लिए तृष्णा बढ़ने लगेगी रुचि स्तर पर। और सौहार्द, उनसे बातें करूं, उनके प्रति मेरा ये भाव हो प्रिया प्रियतम का के प्रति, प्रिया जी की मैं जो है बहुत करीब की दासी हूँ, वो मुझे कितना प्रेम करते हैं, मैं भी प्रिया जी आपके बिना नहीं रह सकती, आप ही की प्रसन्नता मेरे जीवन का लक्ष्य है, मैं आपको प्रसन्न करना चाहती हूँ और आपके परम प्राणेश्वर, प्राण प्रियतम श्याम सुंदर की भी आपकी प्रसन्नता के लिए सेवा करना चाहती हूँ। हम्म? तो सौहार्द होगा उनसे, एक सुंदर संबंध होगा। हम्म? और और क्या होगा? क्या इस, ये ये होगा कैसे? तो गुरुदेव कहते हैं स्वभावतः हो जाएगा, अपने आप। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल देखिए, एक लड़की होती है, वो पढ़ाई करती है और उसके बाद पढ़ लिख करके कुछ बन भी जाती है। माँ बाप ने उनसे कभी अपने घर में काम भी नहीं कराया होता है, किचन में काम नहीं कराया होता है, उसको बच्चे पालने की कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाती है, उसे कुछ नहीं बताया होता है। अचानक एक दिन उसका ब्याह होता है और ब्याह के बाद पति से प्रेम करना वो सीख जाती है और उसके बाद जब उसका बच्चा होता है तो बच्चे से प्रेम करना उसे सिखाया नहीं जाता है, उसे नहीं बताया जाता है कि अब जब बच्चा पहली बार ऐसे रोएगा तो इसका मतलब ये है, दूसरी बार ऐसे रोएगा तो इसका मतलब ये है, हैं? या जो है, जो बच्चा है उसकी ये ये ज़रूरतें हैं, या तुम्हें ऐसे उसे सुरक्षित रखना होगा, ठंड से ऐसे बचाना होगा, गर्मी से ऐसे बचाना होगा, हाँ? तो कुछ नहीं सीख करके आती है, बिल्कुल अनजान। लेकिन माँ से ज़्यादा अपने बच्चे की हिफाजत कोई कर नहीं पाता है। वो उसकी हर भाषा समझ जाती है। दूसरा व्यक्ति पूछ रहा होता है कि ये क्या बोल रहा है, तो वो बोलती है कि ये ये बोल, इसका मतलब ये है, देखो ये ये चाह रहा है, खेलना चाह रहा है अभी, है ना, ये क्यों रो रहा है, हम्म, अरे इसे भूख लगती है तभी रोता है, वैसे नहीं रोता है। अरे तुमको ये कहाँ सिखाया गया, कौन से स्कूल में सिखाया गया? स्वभावतः जागृत हो गया, अंदर ये मातृत्व भगवान ने भर करके भेजा है प्रत्येक स्त्री में, तो वो अपने से जागृत हो गया। तो स्वभावतः ही श्री कृष्ण को प्राप्त करने की अभिलाषा जागृत हो जाएगी भजन करते करते। क्यों होगी? क्योंकि हम हैं तो उन्हीं से संबंधित ना। हम्म? हमारे प्यारे श्री गौरहरि ने कहा, जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास, और खुद गौरहरि आकर के हमको प्रिया जी का दास्यम दे गए, अनर्पित चरी अवदान। तो जहाँ पर ये इतना बड़ा स्वरूप है हमारा कि हम भगवान के दासानुदास हैं, प्रिया जी की दासी हैं, हम्म, तो ये हमारा स्वभाव है उनको प्रेम करना। हम भूल गए अपने स्वभाव को। मेरे प्यारे गुरुदेव अक्सर कहा करते थे कि देखो, जल का स्वभाव है बहना, जल बहेगा जरूर, तभी तो जाना जाएगा कि वो पानी है। अगर वो बर्फ हो जाए तब तो जल नहीं रहा, पर बर्फ जल से ही बनी है। लेकिन जल अगर कहीं किसी गड्ढे में अटक गया तो वो अपना बहना भूल गया, परंतु वो प्रवृत्ति उसमें है। जब भी बारिश होगी और वो गड्ढे का जल बाहर आ जाएगा बारिश की सहायता से, तो बहने लगेगा, समुद्र की तरफ चलेगा।
समुद्र में मिलना ही, समुद्र में जाना ही, समुद्र को पाना ही नदी का एक उद्देश्य है, उसका लक्ष्य है। चाहे कितनी भी बाधाएं आ जाए, नदी बह करके समुद्र तक जाएगी ही। ऐसे ही हम स्वरूपतः उनके दास हैं, <laughs> दास हैं, मगर अविद्या के कारण, पंच क्लेशों के कारण, इस शरीर में अहमता बुद्धि के कारण कि शरीर मैं हूं और बाकी ये मेरे बच्चे, मेरे पति, मेरा सब कुछ है, इस झूठे अभिमान के कारण, झूठी पहचान के कारण हम अपने स्वभाव को भूल गए हैं। जैसे कि एक गंदा पानी जो एक गड्ढे में अटका हुआ है, है ना। लेकिन जब गुरुदेव हमारे जीवन में आते हैं, भक्ति रूपी बरसात होती है, हम भक्ति को अपनाते हैं, भक्ति करते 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 फिर हमारा स्वभाव जागृत होने लगता है। तब जबकि कोई पहले बोलता था श्री कृष्ण भगवान है, अच्छा श्री कृष्ण भगवान है, एक बार देख लिया ठीक है, हाँ श्री कृष्ण भगवान है, बोलने के लिए हमने भी रट लिए कई श्लोक, चलो कृष्ण भगवान है हम भी बोलेंगे। लेकिन श्री कृष्ण को अनुभव करना, गौरहरि को अनुभव करना, निताई चांद को अनुभव करना, प्रियाजू को अनुभव करना, समस्त मंजरियों को अनुभव करना, ये है भजन का उद्देश्य, अनुभव, माधुर्य का अनुभव। तो ये अनुभव जब प्राप्त होने लगता है तब समझ लीजिए आस्वादन प्राप्त होने लगता है। अनुभव के बगैर आस्वादन नहीं प्राप्त होगा। माधुर्य अनुभव होगा तो आस्वादन प्राप्त होगा। चाहे कथा के माधुर्य की बात कह लीजिए, चाहे रूप के माधुर्य की बात कह लीजिए, चाहे नाम के माधुर्य की बात कह लीजिए, चाहे धाम के माधुर्य की बात कह लीजिए, चाहे लीला के माधुर्य की बात कह लीजिए, समस्त मधुरिमा में अनुभव का जुड़ना बहुत आवश्यक है, तब कहीं जाकर के उसका आस्वादन होगा। नहीं तो हम नाम तो ले रहे हैं परंतु रुचि के स्तर पर तो हम आए नहीं अभी। आसक्ति में तो और जबरदस्त, अभी रुचि की बात हो रही है। तो कुछ कुछ अनुभव होना प्रारंभ हो जाता है, अभिलाषा तृष्णा प्रारंभ हो जाती है। हम्म तो इसलिए श्री जीव गोस्वामी जी ने लिखा है, अभिलाष तीन प्रकार की होती है। अभिलाष तीन प्रकार की क्या? आनुकूल्य अभिलाष, सौहार्द अभिलाष और प्राप्ति अभिलाष। यानी कि भगवान को सेवा करके सुखी करूं, ये तो ठीक है, हमेशा यही कहा गया है, भगवान की सेवा करो, भगवान की सेवा करो, हम भगवान के सेवक हैं, है ना, तुलसी चंदन अर्पित करो, ठीक है, लेकिन उन्हें प्राप्त क्यों ना कर लूं?
सेवा तो ठीक है, पर प्राप्त तो करूं। सेवा करते करते प्राप्ति की अभिलाषा अवश्य जागृत होगी रुचि स्तर पर। जब हम ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं, करते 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 ये अपने अंदर ये जागृत होना चाहिए, प्रिया प्रियतम आपको मैं प्राप्त करना चाहती हूँ, प्राप्त होना चाहती हूँ, आप की होना चाहती हूँ, है ना, और हमेशा आपकी सेवा आपके पास बैठकर करना चाहती हूँ, मैं आप तक आना चाहती हूँ, मुझे दूर मत रखिए अपने आप से, मुझे माया मत, मुझे माया में मत फेंकिए। उसका रोना शुरू हो जाता है, क्रंदन प्रारंभ हो जाता है। हम्म तो गुरुदेव बता रहे हैं कि जीव गोस्वामी पाद कह रहे हैं कि तीन प्रकार का अभिलाष है। एक है आनुकूल्य अभिलाष, यानी कि भगवान को सेवा करके सुखी करूं, आज उनके लिए ये बनाऊं, आज इनको ये पहनाऊं, हम्म ठीक है, वो सही है, लेकिन उनको प्राप्त भी करना है। प्राप्ति अभिलाष जरूर होगी, उनको मैं प्राप्त करूं, उन तक पहुंचूं। हमारे समस्त गोस्वामियों ने यही दिखाया है, है ना। हमारे रघुनाथ दास गोस्वामी जी भी यही कह रहे हैं कि हे कुंडेश्वरी, हे प्रियाजू, आप कहाँ हैं? तवैवास्मि तवैवास्मि ना जीवामि त्वया बिना, तुम्हारी हूँ तुम्हारी ही हूँ, तुम्हारी ही हूँ का मतलब है फिर किसी और की नहीं हूँ। ना जीवामि त्वया बिना राधे, तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकती किशोरी जू। तो प्राप्ति की अभिलाष, मैं तुम्हारी हूँ तो फिर तुम मुझको अनुग्रह करके स्वीकार करो अपनी सेवा में, मुझे ले जाओ अपने चरणों में। एक श्लोक में कह रहे हैं कि आपकी चरण तरी, चरण रूपी नाव का सहारा लेकर के मैं आना चाहती हूँ। मान लो किशोरी जी पूछे कहाँ आना चाहती हो, तो अपने घर। कहाँ है तुम्हारा घर? आपके चरण ही मेरे घर है, और वहां तक भी पहुंचाएंगे आपके चरण ही मुझे। वही नैया है और वही मंजिल है। हम्म तो ऐसे श्री रघुनाथ दास गोस्वामी जी कह रहे हैं, तो प्राप्ति की अभिलाषा होनी शुरू हो जाएगी हृदय में कि नहीं, अब इस जगत में कुछ नहीं रखा, मुझे इस जगत से कुछ लेना देना है नहीं, हे प्रिया प्रियतम बस आप मुझे मिल जाओ। क्यों मिल जाओ? तुम में क्या गुण है? कोई गुण है तुम में? नहीं, गुण तो मुझ में कोई नहीं है।
बहुत अच्छी तरह से देख लिया, परख लिया अपने आप को, सदाचार नहीं है, भजन नहीं है, गुण कोई नहीं है, लेकिन तो भी एक बात सुनी है कि तुम बहुत करुणामयी हो, प्रेममयी हो, अपने गुण से ही क्यों नहीं मुझे स्वीकार कर लेती? अगर मैं अयोग्य हूं तो तुम क्यों नहीं मुझे योग्य बना देती, अपनी सेवा की योग्यता दे देती, तुम तक आने की योग्यता प्रदान कर देती, है ना। तो गुरुदेव ने यहाँ पर बताया कि भगवान को सेवा करके सुखी करने की अभिलाषा के साथ साथ उनकी प्राप्ति की अभिलाषा और उनके प्रति सौहार्द की अभिलाषा कि तुम सुखी रहो। सौहार्द यानी हृदय में प्रेम, हृदय में स्नेह। अब तो ठाकुर जी चाहे श्रृंगार करें ना करें, वो उसके बगैर ही अच्छे लगेंगे, पता ही नहीं चलेगा कि मैंने इन्हें श्रृंगार में देखा था कि श्रृंगार के बगैर देखा था, क्योंकि वो अच्छे ही इतने लगने लगे हैं, है ना। जब रुचि हो जाएगी तो अब उनकी सेवा या उनके सुख के प्रति इतनी निगाह है, इतनी निगाह है, इतनी पैनी निगाह है कि हम ये नहीं सोचेंगे कि मेरी आंखों को क्या रुचिकर लग रहा है। अब अगर उनको मान लीजिए अपने श्री विग्रह को, जो कि श्री विग्रह जैसे नहीं लगेंगे, साक्षात प्रिया प्रियतम ही दिखेंगे, अब उनका श्रृंगार करेंगे तो हम ये नहीं सोचेंगे मेरी आंखों को अच्छा लग रहा है कि इनके ऊपर ऐसा मुकुट धारण कराऊं, देखो कितना सुंदर लग रहा है ना मुकुट, अरे मगर ये तो बहुत भारी है और सारा दिन धारण कराओगी, हाँ भारी है तो क्या, देखो कितने सुंदर लग रहे हैं फोटो में, देखो कितना प्यारी फोटो आ रही है, ये खत्म हो जाएगा। तो तो नहीं, आप कुछ मत पहनो, एक छोटा सा मयूर पंख एक छोटे से चूड़े में डाल करके आपको सजा देंगे, भारी भारी मुकुट की कोई दरकार नहीं है। क्यों? क्योंकि इससे आप सुकून से रहेंगे, आपको आराम रहेगा। तो ये रुचि है, रुचि उनकी सुख की अभिलाषा और सौहार्द हृदय में और उनकी प्राप्ति की अभिलाषा चित्त में अपने आप जागृत होगी रुचि स्तर पर। मगर अब यहां पर एक डिफरेंस है। रुचि स्तर पर जब कोई व्यक्ति आता है तो ये बुद्धिपूर्वक होता है और आसक्ति में स्वाभाविक हो जाता है। उनको मैं प्राप्त करना चाहती हूं, ये बुद्धिपूर्वक होता है। बार बार मन को लगाना पड़ता है, हाँ तुम्हें पाए बगैर बात नहीं बनेगी। और कुछ कुछ जो है सौहार्द भी उत्पन्न होने लगता है। अब तुम अच्छे लगने लगे हो, अब तुम्हारी कथा बड़ी अच्छी लगने लगी है, है ना। अब वहाँ न लय विक्षेप कुछ नहीं होता है, अच्छा लगता है। हम्म, लेकिन होता मगर बुद्धिपूर्वक है रुचि स्तर पर। और यही चीज़ आसक्ति जब हो जाएगी प्रिया प्रियतम से तो नाम भी नहीं छूटेगा, तो उनके लीला कीर्तन नहीं छूटेगा, तो उन, उनके बारे में जो सोच है, विचार है, वो छूटेगा ही नहीं, वो चिंतन चलता ही रहेगा किसी ना किसी रूप में। तो स्वाभाविक हो जाएगा आसक्ति के स्तर पर। अभी बुद्धिपूर्वक है, हम जानबूझकर कर रहे हैं, तुम्हें प्राप्ति की अभिलाषा, तुम्हारी सेवा करके तुमको सुखी करना चाहते हैं, ये बात उठने लगी मन में बुद्धिपूर्वक। गुरुदेव कहते हैं रुचि भजन विषय में होती है, भजन में रुचि आती है। भजन यानी श्री हरि के रूप में, उनके गुणों में, उनके विशिष्ट गुण हैं। चौसठ गुण तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और चार और भी सुंदर हैं, है ना। बंसी माधुरी जो सिर्फ ब्रज में ही वो बजाते हैं, हम्म? प्रेम माधुरी, रूप माधुरी और लीला माधुरी, ये जो चार इनके वैशिष्ट्य हैं, हम्म, ये आकर्षित करने लगेंगे बहुत ज़्यादा। लीला कथा, श्रवण कीर्तन आदि, हम्म, और इन सब में जब रूप दर्शन करेंगे तो एक भाव, फिर रूप, फिर गुणों के बारे, गुणों के बारे में सुनेंगे तो एक दूसरा भाव, और हर एक में रोचकता आएगी, दिलचस्पी आएगी, दिलचस्पी आने लगेगी। सुनेंगे तो ऐसे आंखें नहीं झपकेंगी, है ना, आंखें चौड़ी रहेंगी कि हाँ और सुनाओ, हाँ और अच्छा लगेगा, ठीक है ना। कहीं से भी, कहीं से भी बोरिंग नहीं लगेगा। एक ही कथा को हम दस बार सुन लेंगे अगर ठाकुर जी की, तो भी वो अच्छी लगेगी कानों को। हम्म, तो भजन के विषय में रुचि आती है। गुरुदेव कहते हैं ये जो रोचकता है भगवान के रूप में, गुण में, लीला कथा में, इसी को रुचि कहते हैं। जब किसी को रुचि हो जाती है तो वो पहले जिस तरह से भगवान के नामों का श्रवण करता था या लीला कथा का श्रवण करता था या कीर्तन करता था, तो चाहे वो बार-बार ही क्यों ना करे, पर अब उसे लेश मात्र भी थकावट नहीं होती। ये रुचि का लक्षण है। बार-बार हरि नाम करे तो थकता नहीं है। नहीं तो पहले क्या होता है, अनर्थ दशा में माला रख देता है, निष्ठा के उसमें भी अब भजन चलो चल रहा है, चलो इतनी माला तो कर ही रहा है, लगातार कर रहा है, लेकिन रुचि में क्या होगा, अब उसे श्रम नहीं लग रहा है। आस्वादन में भी कुछ हद तक आगे बढ़ गया है, है ना, श्रम नहीं होता है। ये रुचि कीर्तन में भक्तों का व्यसन जागृत कर देती है। अब उसे हरिनाम लेना बहुत अच्छा लगता है। जैसे कि एक शराबी को शराब पीना बहुत अच्छा लगता है, वो शराब नहीं छोड़ सकता। ऐसे ही जो हरिनाम को पी रहा है, हरिनाम का आस्वादन कर रहा है, उसे अब हरिनाम के बगैर कुछ अच्छा नहीं लगता। वो हरिनाम तो करेगा ही। उसकी माला छिपा करके रख दीजिए तो वो मछली की तरह तड़पने लगेगा, माला कहाँ गई, माला कहाँ गई, मेरी माला कहाँ है, मेरी माला कहाँ है, हरिनाम करना है, हरिनाम करना है, हरिनाम करना है। भाई कोई आस्वादन है तब तो कुछ तो मिल ही रहा है ना। हम्म? तो गुरुदेव कह रहे हैं कि ये भी होगा कि भगवान के प्रसंग के अलावा अगर उसका थोड़ा सा भी समय व्यतीत होता है तो उसे लगता है कि हाय राम, समय बर्बाद हो गया। रुचि स्तर पर ऐसे भाव आ जाते हैं कि अभी तो क्या है, हम जैसे लोग सारा दिन कोई भी बात बुलवा लीजिए, कोई भी बात कह लीजिए, कान भी सुनते हैं आराम से, हम भी अब उसमें सहयोग दे देते हैं। हम्म, कहीं से ऐसा नहीं लगता अरे इतना समय चला गया और ये लोग आए, ये सब बातें करके मुझसे चले गए, ऐसा कहीं से महसूस नहीं होता है। ठीक लगता है, कोई बात नहीं, अच्छा है, फिर भजन करने लगते हैं। लेकिन रुचि के स्तर पर ऐसा नहीं होगा। रुचि के स्तर पर लगेगा थोड़ा सा भी समय भगवान के संबंध के अलावा ना बीते, या हरि चर्चा हो, हरि नाम हो, कुछ तो हो, ठाकुर जी से संबंधित कटेगा मेरा हर समय। हम्म तो व्यसन हो जाता है वो सब उसके लिए पूरा, मतलब अभ्यस्त हो जाता है। और आगे कह रहे हैं गुरुदेव, रुचि से पहले, जब रुचि नहीं उत्पन्न हुई तो रुचि से पहले का जो स्तर है, अभी रुचि हुई नहीं है, तब क्या होता है कि श्री कृष्ण कथा में कोई स्वाद नहीं मिलता। कृष्ण कथा सुन रहे हैं क्योंकि भगवान की कथा है, भगवान, भगवान की कथा, भगवान का नाम, उनकी लीला, उनके गुण, उनके धाम, उनके भक्त, सब चिन्मय हैं, चिदानंदमय हैं, किसी में भी जड़त्व नहीं है। हम्म लेकिन लेकिन तो भी रुचि से पहले वो स्वादु नहीं लगते, उसमें स्वाद नहीं मिलता। सुन रहे हैं बस, कान में जा रहा है, पर भगवान की कथा जाएगी तो वहाँ भी काम करेंगी ही। हृदय में जाकर के उस हृदय क्षेत्र को भगवान अपनी कथा के रूप में जाकर के इतना अनुकूल कर देते हैं कि वहाँ भगवत वास हो जाता है, है ना। तो अब ये बात बता रहे हैं गुरुदेव कि रुचि के स्तर पर भगवान की कथा अतिशय स्वादु लगती है और यहाँ से शुरुआत होती है माधुर्य के अनुभव की। कथा से शुरुआत होती है, कथा अतिशय स्वादु लगती है। अब नींद नहीं आ रही है कथा में, अब दूसरी बातों का विचार भी नहीं आ रहा है, कुछ और भी स्मरण नहीं कर रहे हैं, ये करना है वो करना है। तो इसका मतलब चित्त की मैल हटते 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 रुचि तक हमें ले आए हैं हमारे गुरुदेव, और वो जो रुचि स्तर है उस पर हमें जाकर के भगवान की कथा अत्यंत स्वादिष्ट लगती है। भगवान के जो भगवान का जो भजन है वो बहुत अच्छा लगने लगता है, चाहे वो हरि नाम हो, चाहे वो अर्चन हो, पूजन हो, हम्म, चाहे वो कीर्तन हो, कथा का श्रवण हो, कथा का बोलना हो, कुछ भी क्यों ना हो, आनंद आने लगता है। गुरुदेव कहते हैं यहीं से शुरुआत होती है माधुर्य अनुभव की। रुचि ही पाप बीज नाशाद भक्तो माधुर्य अनुभव। ये बताया जा रहा है कि रुचि के स्तर पर पाप का बीज भी नष्ट हो जाता है, यानी कि रुचि से पहले, रुचि से पहले तक का जो स्तर है वहाँ पर पाप का बीज रह जाता है, नष्ट नहीं होता है भजन क्रिया से। लेकिन जब कोई व्यक्ति रुचि स्तर पर पहुँच जाता है तो पाप का बीज तक नष्ट हो जाता है। हम्म। और भजन का माधुर्य अनुभव होता है। श्रीपाद जीव गोस्वामी जी ने लिखा है कि श्री कृष्ण का रूप गुण लीला में जो रुचि आया या स्वाद मिला उसका अनुभव ही कहलाता है माधुर्य का अनुभव। हम जब ये कहते हैं ना कि जो है भगवान इतने मधुर हैं मधुर हैं, तो हमारे अनुभव में तो आए नहीं, कैसे मधुर हैं। तो गुरुदेव यहाँ लिख रहे हैं श्री जीव गोस्वामी पाद जी की बात को उन्होंने कहा है कि श्री कृष्ण का रूप गुण लीला में अब हमारी रुचि आ गई, स्वादिष्ट लगने लगे हैं। और ये जो स्वाद हमें मिलने लगा, ये जो हमें अनुभव में आने लगा ये स्वाद, इसी को कहा गया माधुर्य अनुभव।
हम्म, श्री कृष्ण की कथा में जब रुचि आ जाती है तो फिर हरि कथा के श्रवण कीर्तन में अब अलम बुद्धि नहीं जन्मती है, है ना। अब ऐसा नहीं लगता है कि नहीं ठीक है सुन लेंगे चले जाएंगे ठीक है, लेकिन अब एक तृष्णा आ जाती है, अच्छा कहाँ हो रही है कथा, मुझे तो आना ही है, हर काम छोड़ करके कथा को सुनने के लिए आना है। हम्म तो श्रीमद् भागवतम में एक श्लोक है जहां पर वर्णन आया, वयंतु न वितृप्याम उत्तमः श्लोक विक्रमे यच्छृण्वताम रसज्ञानाम स्वादु स्वादु पदे पदे। शौनक ऋषिगण, जो शौनक आदि ऋषिगण हैं, वो बोले सूत गोस्वामी जी को कि हे सूत जी, उत्तम श्लोक भगवान श्री हरि के चरित्र को श्रवण करने से हम कभी भी तृप्त नहीं हो पा रहे हैं, तृप्ति ही नहीं आ रही है। और सुनाइए और सुनाइए, जितना सुना रहे हैं उतनी हमारी तृष्णा बढ़ती जा रही है। हम भगवान के बारे में और सुनना चाहते हैं, और सुनाओ हमें ठाकुर जी के बारे में। क्योंकि रसिकों के लिए हरि लीला का जो श्रवण है वो प्रति पद पद पर अत्यंत स्वादु हो जाता है, पग पग पर स्वादु हो जाता है। श्री जीव गोस्वामी पाद जी ने इस हरि कथा में रुचि को ही भजन में रुचि का प्रारंभ बोला कि भजन में अगर आपको रुचि होनी प्रारंभ हो गई है, इसका अर्थ है कि हरि कथा में रुचि होनी शुरू हो गई है। यानी कि अगर आपको हरि कथा में रुचि होनी प्रारंभ हो गई है, अच्छा लगने लगा है, है ना, व्यसन जैसा हो गया है, सुनना बहुत अच्छा लगता है, स्वादिष्ट लगता है, तो इसका मतलब ये है कि अब भजन में रुचि होना प्रारंभ हो गई है, अब सब कुछ ही अच्छा लगने लगेगा। हम्म, ये श्रेष्ठ है, हरि कथा में रुचि ही सबसे श्रेष्ठ रुचि है। तो तो गुरुदेव कह रहे हैं कि देखिए, अगर कोई शास्त्र अध्ययनरत यानी कोई व्यक्ति आया और उसने कहा मैं शास्त्र पढ़ूंगा, कोई ब्राह्मण कुमार था, शास्त्र पढ़ने लगा, तो जब वो शास्त्र पढ़ने लगा तो शुरुआत में शास्त्र का जो मर्म है बड़ा ही कठिन जैसा लगने लगा उसे कि ये तो बहुत कठिन है, ये तो बोला भी नहीं जा रहा है मुझसे, मैं कैसे पढ़ूं, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा है, है ना, मैं तो ये सब याद कैसे करूँगा, बड़ा कठिन लगने लगा। हम्म तो इसका मतलब यह है कि अभी उसमें आस्वादन नहीं मिल रहा है उसे, यानी रुचि या रोचकता नहीं जन्मी है उसके अंदर, इसलिए कठिन लग रहा है। किंतु शास्त्र अध्ययन करते करते जैसे जैसे उसे शास्त्र का अर्थ समझ आने लगेगा, मर्मोपलब्धि होगी, वैसे वैसे शास्त्र अध्ययन में और रुचि जन्मती चली जाएगी, और पढ़ूं और पढ़ूं और पढ़ूं और पढ़ूं, हम्म, सारा दिन फिर वो पढ़ता रहेगा। अब उसे क्लेश नहीं लगेगा पढ़ना, लेकिन शुरुआत में लगा था। हम्म, इसी प्रकार भक्ति पथ पर, इसी प्रकार भक्ति पथ पर जब कोई साधक शुरू शुरू में आता है तो उसे श्रवण कीर्तन आदि जो भजन के समस्त अंग है ना, उसमें रसास्वादन नहीं मिलता। बस वो कर रहा होता है, सबको देखा देखी कर रहा होता है, हैं? और कई बार भजन में शिथिलता भी आ जाती है, अरे आज नहीं होगी मुझसे चौंसठ माला, रोज करता हूँ मैं थक जाता हूँ, मेरे से नहीं होगी, रख देता हूँ। कभी कर भी लेता है, कभी लगता है भजन बड़ा कठिन है, ऐसा महसूस होता है। लेकिन भजन करते करते जि, जिस तरह से चित्त शुद्ध होता है, जितने अनुपात में चित्त की शुद्धि होती है, तब फिर उतने ही अनुपात में भजन के रस का आस्वादन मिलने लगता है, अनुभव में आने लगता है, और उसी के अनुसार भजन में रुचि अब जन्मने भी लगती है, रुचि पैदा होने लगती है। तो गुरुदेव यहाँ बता रहे हैं कि श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी के कहने का अर्थ ये है कि वस्तुतः जिनका, जिनकी जो जुबान है वो पित्त दोष से दुष्ट है, यानी पित्त दोष युक्त है जुबान, वहाँ पित्त ही पित्त चढ़ा हुआ है, तो उसको अगर कोई मीठी मिश्री देगा तो उसे कड़वी लगेगी, मैं ये नहीं खा सकता, बहुत कड़वी है। लेकिन वैद्य बोलेंगे कि अगर तुम रोज़ मिश्री खाओगे तो आपका पित्त रोग समाप्त हो जाएगा। तो मिश्री के सेवन करते करते जितने अनुपात में उसका पित्त रोग समाप्त होगा, उतने ही अनुपात में उसे मिश्री की, मिश्री के मीठेपन का अनुभव आने लगेगा, है ना। और इसी प्रकार से जिनके हृदय में अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष ये सब हैं, सारे दोष हैं, तो वो लोग चाहे कितना भी श्रवण कीर्तन क्यों ना कर लें, हम्म, तो भगवान का नाम तो स्वभावता बड़ा मधुर है, उनका गुण बहुत मधुर है, लेकिन वो आस्वादन प्राप्त नहीं कर सकते इन सब में।
क्योंकि उनका चित्त अभी अनर्थों से ग्रस्त है, चित्त शुद्ध नहीं है, चित्त साफ नहीं है, इसलिए उन्हें कुछ नहीं अच्छा लगेगा। आप करा के देख लीजिए किसी भी नए व्यक्ति से भजन जो करने बैठ जाए, बहुत बहाने बनाएगा, और अगर हाँ भी करेगा तो भी वो कंटिन्यू नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर वो करता चला जाएगा तो फिर वो धीरे धीरे बाकी के स्टेजेस को पार करते करते रुचि तक आ जाएगा। हम्म तो गुरुदेव कह रहे हैं कि जो विद्वान है ना, विद्वान, वो बताते हैं कि ये श्रवण कीर्तन जो है भाई, अगर इसमें तुमको आस्वादन नहीं मिल रहा है तो भी इसे जारी रखना, क्योंकि इसी से ही हमारे सारे दोष समाप्त होंगे। ये दोषों को समाप्त करने की, यानी अविद्या को समाप्त करने की, अस्मिता आदि जितने भी अनर्थ हैं उनको समाप्त करने की महा औषधि है श्रवण कीर्तन। भगवान के नामों का, भगवान के रूप का, भगवान के गुणों का, भगवान की कथाओं का, कथा के अंदर सब कुछ आ जाता है, नाम रूप सब कुछ आ जाता है। उन सब का श्रवण करना, उनका कीर्तन करना, यही हमारी अविद्या आदि दोषों को नाश करने की महा औषधि है। भगवान के नाम, गुण, लीला आदि के श्रवण को कीर्तन करते करते, यानी कि श्रवण कीर्तन करते करते उनके नाम, उनके गुण, उनकी लीला आदि के श्रवण कीर्तन को करते करते जितने परिमाण में, जितने अनुपात में हमारे अविद्या आदि दोष नष्ट होते हैं और जितने अनुपात में हमारा चित्त शुद्ध होता जाता है, उसके अनुसार हमें उसी श्रवण कीर्तन का, जो कि पहले अच्छा नहीं लगता था, अब वो आस्वादनमय लगने लगता है, उसका आस्वादन मिलना प्रारंभ हो जाता है। इस प्रकार से श्रवण कीर्तन में साधक की रुचि उदित होने लगती है। श्री भगवान ने उद्धव जी से कहा है, यथा यथात्मा परिमृज्यते असौ मत पुण्य गाथा श्रवणाभिधाने तथा तथा पश्यति वस्तु सूक्ष्मं चक्षुर्यथैवांजन संप्रयुक्तम। कि हे उद्धव जी, साधक का चित्त मेरी पवित्र गुण गाथा का श्रवण कीर्तन के द्वारा, है ना, जितनी मात्रा में शुद्ध होता जाता है, तो जिस प्रकार से किसी आंख में सुंदर काजल लगाया जाए और काजल लगाने के बाद, पहले ऐसे काजल होते थे कि कोई लगाता था तो उसे सूक्ष्म से सूक्ष्म वस्तु दिखती थी, यानी कि उसकी आंखों, आंखें बहुत तेज हो जाती थी। तो जिस प्रकार से वो काजल लगा के सूक्ष्म से सूक्ष्म वस्तु को देख पाता है, ऐसे ही साधकगण अगर उसका चित्त शुद्ध हो गया, जितने परिमाण में शुद्ध हो गया, उस परिमाण में, उस अनुपात में उसे मेरी रूप, मेरी लीला आदि का माधुर्य अनुभव होना प्राप्त हो जाता है। वो माधुर्य का अनुभव करने में समर्थ हो जाता है। अगर नहीं हो पा रहा है माधुर्य अनुभव, यानी कि अभी कसर बाकी है, अभी बहुत कषाय हैं, दोष हैं हमारे अंदर, भजन करते करते वो ठीक हो जाएंगे। तो इस तरह से गुरुदेव ने आज हमें बताया कि रुचि स्तर पर साधक के साथ क्या होता है, रुचि के क्या-क्या लक्षण हैं। आगे भी इसी चर्चा को जारी रखेंगे हम। इसी के साथ आज की भागवती कथा यहीं विश्राम लेती है। जय जय श्री राधे श्याम। श्री गुरु निताई गौर सीतानाथ प्रेमानंदे हरि हरि बोल।